हाय गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार। uh, जैसे कि मैंने सुबह एक वीडियो बनाया था डायबिटीज़ रिवर्सल प्रोग्राम पे, ठीक है। हालाँकि एक हफ्ते बाद मैं उसको शुरू करूँगा और जिन लोगों ने मैसेज किया उनको मैं ऑटोमेटिकली अपने आप एक ग्रुप ग्रुप में ऐड करके सारी इन्फॉर्मेशन दे दूँगा। आज एक ऐसा टॉपिक है, सुन के शायद आपके दिल में कुछ गुदगुदी भी हो, <laughs> लेकिन ऐसा है नहीं। आज एक ऐसी डायबिटीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसको बोलते हैं हनीमून डायबिटीज़। अब आप सोच रहे होंगे यार हनीमून डायबिटीज़ ये क्या नई बला ले आए डॉक्टर कालरा, मतलब आप हनीमून पे गए और आपको शुगर हो गई, मतलब कि आपके पार्टनर ने ऐसा क्या करा आपके साथ या आपने उसके साथ ऐसा क्या किया कि जो आपको शुगर हो गई, इतना प्यार एक दूसरे से। <laughs> जी नहीं, इसका हनीमून से कोई लेना देना नहीं है। ये जो हनीमून शुगर है, हनीमून डायबिटीज़, ये बच्चों में होती है टाइप वन डायबिटीज़ में। इसका नाम दिया गया है टाइप वन डायबिटीज़ के अंदर। क्यों बताता हूँ आखिर है क्या ये हनीमून डायबिटीज़ क्या होता है। जैसे बच्चों में टाइप वन डायबिटीज़ डायग्नोस होती है जब फर्स्ट टाइम, तो इमीडिएटली उसके बाद कुछ बच्चों में ऐसा होता है कि शुगर अपने आप नॉर्मल हो जाती है। मतलब कई बार इंसुलिन भी नहीं देना पड़ता तो भी नॉर्मल हो जाती है, या इंसुलिन बहुत कम करना पड़ता है, ऑलमोस्ट नॉर्मल हो जाती है, और काफ़ी समय तक ऐसा रहता है। कई लोगों, कई बच्चों को हफ्तों तक, कईयों को महीनों तक भी ऐसा रह सकता है। इसी को बोलते हैं हनीमून पीरियड। इसी को बोलते हैं हनीमून पीरियड, अच्छा पीरियड, सुखमय पीरियड। और माँ बाप खुश हो जाते हैं कि मेरे बच्चे की ख़त्म हो गई, शुगर ख़त्म हो गई। ऐसा होता नहीं है जनरली, क्योंकि एक टेम्परेरी फेज़ होता है। इसीलिए इसको हनीमून फेज़ कहते हैं, क्योंकि हनीमून भी एक टेम्परेरी होता है, उसके बाद खुद खाना होता है पूरी ज़िंदगी, शादी लोगों के लिए, ज़्यादातर लोगों के लिए, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ शादी मत कराएं। आ, क्यों होता है ऐसा बच्चों में, क्यों होता है हनीमून पीरियड? जैसे ही शुगर डायग्नोस होती है, इंसुलिन शुरू होता है, शुगर ऑटोमेटिकली बहुत कम हो जाती है और इंसुलिन बंद कर दिया जाता है। कई बार कर देते हैं कुछ लोग, कई लोग अपने आप कर देते हैं, कई बार कोई डॉक्टर भी कर देते हैं, कुछ डॉक्टर। ऐसा इसलिए होता है कि शायद अभी भी थोड़ा बहुत इंसुलिन बन रहा होता है पेनक्रियास के अंदर। जनरली इंसुलिन की कमी की वजह से ही होता है, इंसुलिन बनता नहीं, एक ऑटो इम्यून ये डिजीज़ है, लेकिन कई बार थोड़ा बहुत रह जाता है। जैसे कहते हैं ना कि आप मोटर चलाओ तो पानी नहीं आ रहा, लेकिन अगर नल चलाते हो तो थोड़ा बहुत पानी आ जाता है, क्योंकि वो बचा हुआ पानी जो होता है टंकी, जो नलों में जो पाइप है वो आ जाता है, वो थोड़े टाइम तक आता रहता है, दो तीन मिनट तक आप खुश हो जाते हो कि पानी आ रहा है, लेकिन पानी आता नहीं, थोड़ी देर के बाद तो पानी बंद हो जाता है। ऐसे ही कुछ इसमें होता है कि ये जो बचा हुआ पानी है तो उसी तरह से बचा हुआ इंसुलिन, थोड़ा बहुत इंसुलिन अभी होता है पेनक्रियाज में जो अपना काम करता है थोड़े दिन तक, उसके बाद फिर वही ढाक के तीन पात। यानी ये हनीमून पीरियड टेम्परेरी होता है, थोड़े दिनों के लिए होता है, थोड़े हफ्तों के लिए होता है, उसके बाद ख़त्म, और फिर शुगर बढ़नी शुरू हो जाती है, फिर इंसुलिन बढ़ाना शुरू कर देते हैं। क्या इंसुलिन बंद कर देना चाहिए अगर शुगर नॉर्मल हो जाए इस हनीमून पीरियड के दौरान? जी बिल्कुल भी नहीं।
और शुगर लो भी हो सकती है, ये भी मैं बता दूँ इंसुलिन देने के बाद। तो आपको डॉक्टर के टच में रहना चाहिए, अपनी डोज एडजस्टमेंट जैसे भी होगा डॉक्टर से पूछ कर के करें, अपने आप बंद मत करें और ना ही बंद करना चाहिए इंसुलिन इस पीरियड के दौरान, ठीक है? नहीं तो सीधा आप लैंड अप कर सकते हो कीटोएसिडोसिस में। तो बहुत सावधान रहना पड़ता है इस पीरियड के दौरान, बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है फ्रीक्वेंट टेस्टिंग की। ये तो हो गया honeymoon period, sorry honeymoon diabetes. अब कुछ ये लोग जानना चाहते हैं कि बाद में तो इंसुलिन लेना ही लेना है, तो इस हनीमून पीरियड को क्या हम लंबा खींच सकते हैं कि अगर हफ्तों तक होता है तो क्या महीनों तक खींच सकते हैं, महीनों तक होता है तो क्या साल, दो साल, चार साल, पाँच साल तक खींच सकते हैं? कुछ स्टडी हुई है, कुछ डाइट ऐसी हैं जिसके सहारे देखा गया है कुछ इंप्रूवमेंट होता है। सबसे उसमें है ग्लूटेन फ्री डाइट। ऐसा एक आ, सर एक्स, वो हुई थी स्टडी जहाँ पे ग्लूटेन फ्री डाइट दे के देखे गई बच्चों को, तो उनसे इंप्रूवमेंट हुआ और उनका जो हनीमून पीरियड था वो लंबा हो गया, यानी इंसुलिन देने की ज़रूरत काफ़ी समय तक नहीं पड़ी या बहुत कम इंसुलिन देने की ज़रूरत पड़ी। इंसुलिन बंद तो नहीं करते हम लोग, लेकिन फिर भी डाइट में चेंजेस, ये चेंजेस, वो चेंजेस करके उसको उन बच्चों में देखा गया कि ग्लूटेन फ्री डाइट से फ़ायदा हुआ। तो इसका मतलब आप कहोगे यार शुगर में तो ग्लूटेन फ्री डाइट का इसका फ़ायदा होना चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल होता है, ग्लूटेन फ्री डाइट का फ़ायदा होता है। जब मैं डायबिटीज रिवर्सल प्रोग्राम शुरू करूँगा तो आपको बताऊँगा ग्लूटेन फ्री डाइट के बारे में। और दूसरा विटामिन डी, विटामिन डी से भी देखा गया कि हनीमून पीरियड थोड़ा लंबा हो सकता है, तो विटामिन डी भी देना चाहिए बच्चों को ज़रूर। और ये एक एपिडेमिक है विटामिन डी बी ट्वेल्व की कमी, तो बच्चों का भी और बड़ों का सबका रेगुलर साल में एक बार ज़रूर vitamin D B twelve test करा के देख लेने चाहिए। और इनका सप्लीमेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। ये क्यों हो रहा है ये नहीं पता, ये क्यों इतना ज़्यादा कमियां आ रही हैं, शायद हमारे खान पीन में, हमारे माहौल में पॉल्यूशन, ये वो सब सब कुछ मिलावटी हो गया है और हम भी मिलावटी हो गए, हमारे लाइफस्टाइल भी मिलावटी हो गए हैं और कुछ हमारा जेनेटिक्स होते हैं, जीन से जो हमें मिलता है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक हनीमून डायबिटीज़ के ऊपर। तो अब आप ये ना समझ लें कि हनीमून जाने से डायबिटीज़ होती है, जी नहीं, हनीमून जाने से सिर्फ बच्चे होते हैं <laughs> कुछ लोगों में, सब में वो भी नहीं होते, उनको भी कई लोग प्लान नहीं करते, कई लोगों को इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो एक अलग इशू है। लेकिन ये बात थी बच्चों में टाइप वन डायबिटीज़ में हनीमून डायबिटीज़। इसके ऊपर मैं एक अलग ग्रुप बनाऊंगा टाइप वन डायबिटीज़ के लिए, बच्चों के लिए एक, उनके लिए एक सपोर्ट सिस्टम ग्रुप शायद मैं कोशिश करूंगा बनाने की, जिससे कि उनको हेल्प मिल पाए। और ये सिर्फ एक नॉलेज थी उन्हीं के लिए टाइप वन डायबिटीज़ के लिए, क्योंकि मेरे पास ऐसे दो तीन बच्चे आए हैं पहले जिनकी शुगर ऑलमोस्ट नॉर्मल हो गई, तुरंत डायग्नोस होने के, इंसुलिन देते ही बिल्कुल ठीक हो गए वो, और बच्चों के माँ बाप इतने खुश हो गए, उनको लगा कि इंसुलिन अब देना ही नहीं पड़ेगा या शुगर ख़त्म हो गई।
और कुछ लोग बाबाओं के चक्कर काटते हैं, हकीमों के या ये मतलब जो भी दिमाग में आता है, पंडित जी ने ये बता दिया, उसने ये बता दिया, उससे हो गया। तो ये लोगों को ये दिमाग में ये भी आ जाता है कि शायद ये हमने ये करा, हमने पूजा पाठ कराई, उससे ख़त्म हो गई, या पंडित ने कहा ये पहन लो, या उसने कहा ये कर लो, ये चढ़ावा डाल दो, ये उपाय कर लो। तो ये सब फालतू की बातें हैं। ये सब टेम्परेरी होता है और बाद में फिर वही आ जाता है। कारण मैंने बता दिया, इंसुलिन में थोड़ा बहुत पेनक्रियाज में थोड़ा बहुत इंसुलिन बचा होता है जो अपना काम थोड़े टाइम तक करता है और फिर वो ख़त्म हो जाता है हमेशा के लिए। जैसे नलों में से पानी आ रहा होता है और पानी नहीं होता तो नल वाला पानी भी थोड़े दिन, थोड़े टाइम बाद दो तीन बार आना बंद हो जाता है क्योंकि पानी आ ही नहीं रहा है। एग्जैक्टली तो कितना अच्छा एग्जाम्पल दिया मैंने आपको, ठीक है। तो ये था। और हर रोज़ एक डायबिटीज़ के ऊपर टॉपिक लेकर आऊँगा क्योंकि डायबिटीज रिवर्सल प्रोग्राम शुरू करना है। इससे पहले मैं वार्म अप होना चाहता हूँ, आपको वार्म अप करना चाहता हूँ। तैयार हो जाइएगा मेरे साथ डायबिटीज रिवर्सल प्रोग्राम में जुड़ने के लिए। जो भी उसका स्ट्रक्चर होगा, फीस स्ट्रक्चर या जो प्रोग्राम होगा, कैसे होगा, कितने महीनों का होगा, वो सब मैं डिटेल आपको एक हफ्ते के बाद बताऊंगा। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA। Subscribe करना मत भूलिएगा अगर चाहते हो अच्छे अच्छे टॉपिक देखना। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।